जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है अतुल और स्वागत है आपका अपने YouTube channel Atul tech Bazaar में। दोस्तों Realme X2 में एक अपडेट आया था अक्टूबर के मंथ में C.13 वाला, और उसमें ज़्यादा कुछ खास फीचर नहीं थे। बट चाइना में एक अपडेट आया Realme X2 में, और ये जो अपडेट है मे भी हो सकता है कि नवंबर में आपको मिल जाए, और इसमें Realme UI 2.0 के बहुत सारे फीचर्स जो इंक्लूड किए गए। क्या कुछ खास है इस अपडेट में, मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर से आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ से कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। तो इंडिया में दोस्तों जो अपडेट आया है Realme X2 में वो है C.13 वाला, जो कि आपको 21 अक्टूबर को रिलीज़ किया गया था। अभी तक तो मिल रहा ही होगा। और यहाँ पे कुछ ब्राइटनेस ड्रॉप का इश्यू था, उसे फिक्स किया गया। ओनली यही अपडेट मिलता है अक्टूबर के मंथ में। बट चाइना में जो अपडेट आया है ये आप देख सकते हो, ये हो सकता है आपको नवंबर के मंथ में मिल जाए। तो गेम इसमें स्पेस में आप देख सकते हो यहाँ पे new brightness lock switch is off by default, यानी यहाँ पे जो ब्राइटनेस लॉक वाला जो स्विच है वो आपको यूज़ कर रहे हो, अगर आप गेमिंग कर रहे हो तो यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट जो है ये ऑफ हो जाता है। ब्लूटूथ में अगर आप यहाँ पे देखोगे तो ब्लूटूथ हेडसेट अगर आप यूज़ कर रहे हो, ब्लूटूथ डिवाइस आप यूज़ कर रहे हो, तो यहाँ पे कॉल आंसर के लिए एक अलग से आइकॉन ऐड कर दिया गया है, जिसके जिससे आपको बहुत ज़्यादा कन्वीनियंट हो जाएगा। स्क्रीनशॉट में अगर आप देखते हो तो यहाँ पे फिज़िकल की ऐड कर दी गई है। जो स्क्रीन शॉट अगर आप लेते हो तो जो स्क्रीनशॉट का जो कैप्चर पेज आता है सेटिंग का, उसमें यहाँ पे आपको एक स्विच देखने को मिल जाएगा, फिजिकल स्विच की, जिससे जो स्क्रीनशॉट वगैरह है उसमें आप अच्छे से स्क्रीनशॉट ले पाओगे। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पे जो एप्लीकेशन है आप देख सकते हो new Solop instant recording app. यहाँ पे सोलोप का आपको वीडियो एडिटर ऐप आपको पता ही होगा, अगर नहीं है पता तो मेरे चैनल पे अवेलेबल है, आप जाके डाउनलोड कर सकते हो। बट यहाँ पे आप देख सकते हो सोलोप का इंस्टेंट रिकॉर्डिंग ऐप भी आ गया है, जो कि इस अपडेट में मिल जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम थी सॉफ्ट थीम स्टोर में, जो थीम की जो डिटेल थी वो नहीं मिलती थी, क्रैश होता था पेज, तो यहाँ पे उस प्रॉब्लम को फिक्स कर दिया गया है। बात करें सिस्टम सेटिंग के बारे में तो यहाँ पे भी बहुत सारे चेंजेस आपको देखने को मिल जाएंगे। New media volume synchronization switch यहाँ पे ऐड किया गया है, जो आप वॉल्यूम अप डाउन वाला जो स्विच है उसमें यहाँ पे थोड़ा बहुत ऑप्टिमाइजेशन किया गया है। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे स्विच अवेलेबल करा दिया गया है ड्रावर मोड में जाने के लिए या फिर नॉर्मल मोड में जाने के लिए। और साथ ही साथ यहाँ पे आई प्रोटेक्शन मोड के लिए सनसेट टू सनराइज़ वाला में भी एक स्विच ऐड कर दिया गया है। मीन्स जैसे आपने सिम स्विच वाला ऑप्शन देखा होगा नोटिफिकेशन पैनल पे, तो मुझे ऐसा लगता है कि ये भी ऑप्शन नोटिफिकेशन पैनल पे ही आएंगे, जिसमें आप अच्छे से स्विच कर पाओगे। क्योंकि ड्रावर मोड में जाने के लिए आपको सेटिंग में जाना पड़ता था, तो यहाँ पे अब डायरेक्टली स्विच कर पाओगे।
यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो edit status bar system icon switch, मतलब यहाँ पे हो सकता है कि ऐसा एक स्विच अवेलेबल करा दिया गया हो जैसे सिस्टम आइकॉन आपको स्टेटस बार में दिखते हैं तो आप उसे हाइड कर सकते हो या फिर आप उसे शो भी कर सकते हो। तो ये इसके लिए शायद से स्विच अवेलेबल करा दिया गया है। वीलैन जो इंटरफेस है उसकी कनेक्टिविटी में भी बहुत सारे ऑप्टिमाइजेशन किए गए हैं, जैसे आपको बेहतर यहाँ पे नेटवर्क एक्सपीरियंस मिल सके। इसके अलावा दोस्तों कुछ प्रॉब्लम भी यहाँ पे फिक्स की गई है, जैसे कि अगर आप सुपर पावर सेविंग मोड से एग्जिट करते थे तो यहाँ पे डेस्कटॉप के जो आइकॉन है उसे दिखने में थोड़ा सा यहाँ पे प्रॉब्लम होती थी, थोड़ा टाइम लग जाता था। साथ ही साथ यहाँ पे आई प्रोटेक्शन मोड से अगर आप एग्जिट करते थे तो यहाँ पे कलर टेम्परेचर एडजस्टमेंट करने में भी प्रॉब्लम होती थी, तो यहाँ पे इस बग्स को फिक्स किया गया है। इसके अलावा दोस्तों फ़ोटोज़ एल्बम में भी बहुत सारे बग्स थे, उसे फिक्स कर दिया गया है। अगर आपके पास Realme UI 2.0 का फ़ोटो एल्बम नहीं है, फ़ोटोज़ ऐप नहीं है, तो चैनल पे जाइए, आप डाउनलोड कर पाओगे, जो कि Realme UI 2.0 का है। और यहाँ पे सेफ्टी जो है उसके लिए एंड्रॉयड सिक्योरिटी पेज अपडेट दे दिया गया है सितंबर और अक्टूबर का। तो मैं भी दोस्तों ये जो है इसमें से बहुत सारे जो फीचर्स है Realme UI 2.0 में अवेलेबल हो चुके हैं। X2 में भी अभी इंडिया में ये अपडेट नहीं आया है, बट मे भी हो सकता है कि अक्टूबर का जो अपडेट आने के बाद नवंबर के महीने में ये अपडेट आपको डेफिनेटली देखने को मिले। और हो सकता है कि बहुत सी और भी डिवाइसेस है, Realme 5, Realme 3 Pro और भी यहाँ पे नंबर सीरीज़ वाली डिवाइसेस में ये अपडेट मिल सकता है। Realme के रिगार्डिंग दोस्तों और भी कोई क्वेश्चन आपके माइंड में होंगे मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर से पूछिएगा, या फिर टेलीग्राम ग्रुप को आप ज्वाइन कर सकते हो। इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। ये वीडियो आपको पसंद आया होगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तब तक के लिए दोस्तों बोलते रहिए वंदे मातरम।